नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका अपने ALBELA KITCHEN में। तो ALBELA KITCHEN में बनने जा रही है आज बहुत ही अच्छी सी एक रेसिपी। तो वीडियो पूरी देखिएगा, स्किप मत कीजिए बिल्कुल भी, क्योंकि बहुत ही अच्छी रेसिपी बनने वाली है। और ये है कच्चे केले से बनने वाली रेसिपी। देखिए, सब्जी तो आपने बहुत सी बार बना करके खाई है, तो आज मैं बना करके खिला रही हूँ आपको कोफ्ते। बहुत ही स्वादिष्ट और यम्मी कोफ्ते बनते हैं। तो वीडियो पूरी देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। ये 500 ग्राम कच्चे केले ले लिए थे, इनको अच्छे से धुलाई कर लिया था और धुलाई करने के बाद कुकर में डाल दिया और इसमें लगा देती हूँ मैं दो सीटियाँ। तो इस तरह से पानी डाल करके देखिए बॉईल कर लिया। तो अभी ये अच्छे से गल करके तैयार है। अभी है बहुत गर्म, इनको रख देते हैं एक साइड में, तब तक करते हैं दूसरी तैयारी। तो हम तड़के के लिए जो सामान तैयार करना है वो कर लेते हैं पहले। तो ये देखिएगा आप, मतलब दो प्याज लिए हैं मैंने और इनको पीस लिया था। अभी उसी जार में मैं तीन चार टमाटर डाल करके पीस लिया। अगर बड़े टमाटर है तो तीन लीजिएगा और छोटे हैं तो आप चार ले लीजिए। उसमें थोड़ा सा अदरक लहसुन डाल करके इस तरह से इसका पेस्ट बना लिया, बहुत ही प्यारा सा। तो इसको भी एक बाउल में निकाल देते हैं। और जो हमें ग्रेवी के लिए ही मतलब तीसरी चीज़ चाहिए वो है मसाला। मसाला भी तैयार कर लेते हैं अभी। ये आधी चम्मच के करीब मैंने लाल मिर्च डाल दी तीखे वाली, एक चम्मच है ये सौंफ धनिया पाउडर का, और ये एक चम्मच ही है इसमें बेसन, और ये है कश्मीरी लाल मिर्च। देखिए नमक मिर्च आप जितना मतलब खाते हैं उसके अनुसार लीजिएगा, ये नहीं कि भाई जितना कोई बताएगा आप उतना ही डाल लेंगे। अगर कम खाते हैं तो आप कम डालिएगा, वो आपके स्वाद के अनुसार है। तो ये डाल दिया है नमक और थोड़ी सी हल्दी। तो ये हमारा ग्रेवी का जो मतलब तीनों चीज़ें थी वो तैयार है, उनको एक साइड में रख दिया। अभी केले थोड़े से ठंडे हो गए थे तो इस तरीके से मैं इसको छील लेती हूँ और इनका छिलक उतार करके इस तरह से एक बाउल में इकट्ठा करती रहूँगी अभी। तो सभी केले हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही अच्छी सी मतलब एक स्वादिष्ट सी रेसिपी जब बनाएँगे ना आप तो भाई खुद खा करके बताएँगे कि कितनी अच्छी रेसिपी बनी है। ये देखिए इस तरह से इसको मैश कर लेंगे अच्छे से। और देखिए केले आपको थोड़े से मतलब गर्म ही लेने हैं, ज़्यादा ठंडे नहीं करने हैं, क्योंकि थोड़ा सा फिर वो टाइट हो जाएँगे तो फिर अच्छे से मैश नहीं हो पाएँगे। तो इस तरीके से थोड़ा सा गर्म गर्म को भी आप इस तरह से मैश कर लें तो बहुत अच्छे से वो मतलब एकदम बहुत ही जल्दी मैश हो जाएँगे इस तरीके से। तो अभी मैं देख रही हूँ इसमें कोई गांठें तो नहीं है, इसमें कोई एक भी मतलब गांठ नहीं है, क्योंकि ये गर्म होने की वजह से बहुत अच्छे से मतलब मैश हो चुका है। इस तरीके से ये हो गया है तैयार। तो इसमें डालने के लिए ये मैंने फिर इससे एक प्याज काटा है और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और ये हरी मिर्ची, एक ही प्याज है ये मीडियम साइज़ का, तो ये भी इसमें डाल दिए, क्योंकि कोफ्ते बना रहे हैं तो स्वादिष्ट से कोफ्ते बना करके खिलाऊँगी आज आपको। और ये डाल दिया एक चम्मच धनिया पाउडर, ये दो चम्मच मैंने डाल दिया इसमें बेसन।
और अभी इसमें डाल, मिक्स करके मैं देखती हूँ कि मतलब बेसन और चाहिएगा या नहीं चाहिएगा। देखिए बेसन आप पहले ज़्यादा मत डालिएगा, थोड़ा ही डालिएगा। और ये डाल रही हूँ मैं हल्दी। और हल्दी डालने के बाद अभी इसमें मैं डाल देती हूँ, पहले थोड़ा सा मिक्स कर के देख लेती हूँ, क्योंकि अगर पतला लग रहा है तो फिर मैं, मैं बेसन और डाल दूँगी। तो ये आधा चम्मच बेसन का और डाल दिया मैंने, और ज़्यादा नहीं डालूँगी इसमें, ढाई चम्मच बेसन गए हैं पूरे। ये दो पिंच के करीब मैंने बेकिंग पाउडर डाला है। इससे हमारे जो कोफ्ते बनेंगे बड़े ही सॉफ्ट बनेंगे एकदम। तो देखिए बेसन आपको ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि अगर ज़्यादा डाल देंगे तो वो बिल्कुल टाइट से हो जाएँगे, और फिर टाइट होने के बाद जैसे आप तरी में डालेंगे ना उसको, तो वो बिल्कुल एकदम कड़क हो जाएँगे, मतलब बहुत ही ज़्यादा टाइट, तो कोई स्वाद नहीं आएगा। तो इसलिए थोड़ा सा देखिए इस तरह से इसका बैटर रखिएगा आप। और अभी इसमें डाल देती हूँ आधा चम्मच अमचूर का, क्योंकि केले हैं तो मतलब थोड़ा सा इनका कोई टेस्ट अभी कच्चे का इतना ज़्यादा नहीं होता, तो थोड़ा खटास देने के लिए ये थोड़ा सा नमक डाल दिया, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाल करके जो मसाला तैयार किया था उसमें रखा हुआ है। और ये थोड़ी सी तिक्की सी लाल मिर्च, और इनको कर लेते हैं अच्छे से मिक्स सभी सब चीज़ों को। और ये हमारा पेस्ट हो गया था तैयार कोफ्ते के लिए। तो देखिए इस तरीके से मतलब एक अच्छा सा जो पेस्ट हो गया था ये तैयार बिल्कुल। इसके कोफ्ते बहुत ही अच्छे बनेंगे, लाजवाब एकदम आपके। तो गैस पे रख दी थी कढ़ाई, और कढ़ाई में डाल दिया सरसों का तेल। तो देखिए इस तरह से इसको गोलाई दी, और ये हमारे कोफ्ते हैं अभी तैयार। तो चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं इस तरीके से, सारे इसी तरीके से बना करके आप फ्राई कर लें। बहुत ही अच्छी रेसिपी लगती है, तो वही कह रही हूँ भाई एक बार बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा, फिर बताइएगा कि आपको ये कैसे लग रहे हैं। देखिए सब्ज़ी तो हम हर बार बना लेते हैं कि हाँ भाई चलो कच्चे केले की सब्ज़ी बनाते हैं, सब्ज़ी भी कच्चे केले की बहुत तरीके से बनती है, लेकिन ये कोफ्ते तो इतने गजब के बनते हैं ना कि आप बनाएंगे तो सभी को पसंद आएंगे और सब आपकी तारीफ़ करेंगे बहुत ही ज़्यादा। तो ये देखिए इनको सेक लेते हैं हम, इनको बिल्कुल मतलब एक गोल्डन सा कलर लाना है। उलट पलट करके मैंने मतलब पहले दूसरी तरफ से थे तो अभी दूसरी तरफ से पलट दिया, ऐसे ही थोड़ा थोड़ा सा मैं इनको उलटती पलटती रहूँगी ताकि इन पे गोल्डन सा कलर आ जाए। तो जब तक वो तैयार हो रहे हैं मैं इधर रख दिया पैन, और पैन में डाल दिया सरसों का तेल। सरसों के तेल में डाल दी थोड़ी सी मेथी, मेथी से भी बहुत अच्छा स्वाद आएगा इसमें। और मेथी डालने के बाद थोड़ा सा जीरा और एक तेज़ पत्ता डाल दिया, और इनको थोड़ा सा मतलब मेथी को मैं थोड़ा सा कलर चटकने तक मतलब ब्राउन सा कलर आ जाए। तो इसके बाद देखिए मैंने डाल दिया प्याज, और प्याज डालते हुए मैंने करी एक गलती, तो वो आप मत कीजिएगा। मैंने ऐसे ही डायरेक्ट उसको कटोरी से डाल दिया, और वो जो मतलब जब प्याज को पीस लेते हैं ना थोड़ा पानी सा छोड़ जाता है, तो आप ऐसा मत कीजिएगा, किसी चम्मच से या किसी मतलब बड़े चम्मच की सहायता से आप उसको निकालिएगा। तो इस तरीके से हमारे ये देखिए पकौड़े भी तैयार हो गए थे। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं।
तो देखिए, हमारे प्याज भी थे मतलब भून करके तैयार है अभी, इस तरीके से। और प्याज को भी आपको भूनते हुए बिल्कुल गोल्डन सा करना है, जैसे इनका कलर हो गया था। अभी इसके बाद में इसमें डाल दूँगी जो हमने टमाटर और लहसुन अदरक पीस करके रखे थे एक साथ। और इसको भी हम अच्छा सा पकाएँगे एक मतलब ये तेल छोड़ने तक इसको पकाना है। जब ये तेल छोड़ने लगे तो आप सोचना कि ये पक गए, तैयार हैं। तो ये देखिएगा इस तरीके से अभी दिखाती हूँ मैं। देखिए साइड में बिल्कुल इसने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। तो ये हमारे टमाटर और प्याज दोनों पक गए थे। तो अभी इसमें डाल देते जो हमने मसाला तैयार करके रखा था, धनिया, बेसन, ये सब चीज़ें जो फर्स्ट में ही मैं आपको दिखाया था, ये सब। और ये डालने के बाद भी इसको अच्छे से हमें मतलब थोड़ी देर के लिए भूनना है, ताकि जो बेसन का कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए इस तरीके से। तो ये इधर देखिए हमारे कोफ्ते हो गए थे तैयार। आप इसको चाय के साथ ऐसे भी खाएंगे तो बहुत गजब के लगते हैं। बनाते बनाते मतलब मेरे बेटे ने दो तीन तो ऐसे ही खा लिए थे, उसको बड़े पसंद आते हैं ये। तो इस तरह से देखिए एक फोक की सहायता से मैं थोड़ा सा इसमें दो तीन ही छेद करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी। तो अभी ले ली है मैंने एक डेढ़ चम्मच के करीब दही, और ये दही भी मैं इसी मसाले के अंदर डाल दूँगी। अगर देखिए मेरी दही ये थोड़ा सा खट्टी थी, मतलब थोड़ा सा खटास था हल्का सा, अगर आपके पास बिल्कुल मतलब मीठी दही है फ्रेश एकदम, तो आप दो तीन चम्मच के करीब इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि टमाटर भी है तो फिर ज़्यादा खट्टे हो जाएंगे, इसलिए मैंने एक चम्मच के करीब इसमें दही डाली थी। तो इस तरीके से अभी देखिए उसको मतलब जब तक उसमें खद्दा लगा तो पकाया तब तक, क्योंकि वो नहीं तो फट जाएगी। आपने चमचे पे देखा होगा थोड़ा सा वो मैं ऐसे ही रख दिया था इसके ऊपर तो वो फट गया था, लेकिन उससे कोई नहीं है क्योंकि मैंने इसको चलाती रही तो ये तो नहीं फटा इसके अंदर डालने वाला। तो अभी डाल दिया है पानी इस तरीके से, और पानी मतलब आप अपनी इच्छा के अनुसार तरी बनाइए। तरी मतलब देखिए थोड़ी आपको वैसे तो पतली ही रखनी है, क्योंकि जब आप इसमें जो हमने अभी डाल देती कसूरी मेथी जो कोफ्ते तैयार करे थे वो डाल लेंगे तो वो पानी सोख जाएंगे, तो इसलिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालिएगा, पत, थोड़ी सी पतली तरी रखिएगा मतलब। बाकी आप अगर गाढ़ा रखना चाहते हैं तो बस इतनी तरी में भी डाल करके उसको एक दो मिनट पका करके उतार सकते हैं। तो देखिए इनको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, ये कोफ्ते डालने के बाद हम तीन चार मिनट के बाद ही मतलब इसको गैस को, अभी तो गैस को सिम कर देंगे और तीन चार मिनट के बाद ही इसको उतार लेंगे। तो ये डाल दिए थे मैंने कोफ्ते और उसके बाद डाल दिया थोड़ा सा KITCHEN KING मसाला। बाकी इसके अलावा कोई और मसाला नहीं डालूंगी, सिर्फ सौंफ धनिया का पाउडर और धनिया पाउडर और ये KITCHEN KING मसाला।
इसके अलावा मैं इसमें ना ही कोई गरम मसाला डाला है, ना ही कोई और मसाला डाला है, बस यही मसाले डाले थे। और देखिए अभी दिखाती हूँ, ये हो गए हैं बिल्कुल तैयार, एकदम सॉफ्ट से तो ये पहले ही थे। तो थोड़ा सा ग्रेवी में भी पकाया है इनको तो इस तरह से हमारे ये कोफ्ते हैं तैयार। तो बनाइएगा ज़रूर एक बार, ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। और फिर एक प्यारी सी रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा और प्लीज़ प्लीज़ कमेंट्स करके बताया करें कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लग रही है। आपके कमेंट्स से मतलब देखिए हमारा हौसला बढ़ता है मतलब मन करता है कि नई नई रेसिपी लेकर के आए आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और तो ये देखिए अभी मैंने निकाल लिया था इनको एक बाउल में और इसके बाद इस पर डाल दी लास्ट में थोड़ी सी जो हमारे दूध के ऊपर मतलब मलाई होती है उसको थोड़ा सा फेंटा और फेंट करके अभी ये डाल दिया मैंने इस तरीके से। तो बहुत ही अच्छे से मतलब कोफ्ते स्वादिष्ट से बन करके तैयार होते हैं। सब मतलब उंगलियां चाटते रह जाएँगे जब इसको खाएँगे, क्योंकि स्वाद में इतना ही भरपूर है, बहुत ही ज़्यादा। तो बना।